प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी 5 अक्तूबर को एम्स बिलासपूर और हाइडरो इंजिनेरिंग कॉलेज बंदला का विधिवत उधगाटन करेंगे जो हिमाचल की जनता के लिए बेहद हर्ष का दिन होगा क्यूंकि इनके उधगाटन से प्रदेश की जनता को काफी लाब मि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का बेसबरी से इंतजार कर रही है मौसम खराब होने के चलते प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी मंडी नहीं पहुँच पाए थे लेकिन 5 अक्तूबर को प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी हिमाचल आएंगे जिसके लिए हम उनका स्वागत करत पदान मंत्र जी का विनंदन है स्वागत है और हमें इस बात की खुशी है कि पदान मंत्र जी का हिमाचल आना हम लोगों के लिए बहुत हर्ष का विशय है और अभी मंडी का जो कारेक्रम युवाओं का वह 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 आतिहासी कारेक्रम हुआ अलांके पदान मंत्र जी आना चाह रहे थे मौसम खराब होने के बज़े से नहीं आ पाए और इसके बाद फिर उन्हें वर्चुली कारेक्रम को संबोदीत किया लेकिन जहां तक यहां के कारेक्रम के संदर में बात है यह हमारा सरकारी कारेक्रम है और सरकारी कारेक्रम एम्स जो एक बहुत बड़ी सौगात हिमाचल परदेश को मिली है उस सौगात के लिए हम पदान मंत्र जी का अभारवी व्यक्त करते हैं और इसका बीदिवत उद्गाटन होगा उद्गाटन के पश्चात पदान मंत्र जी यहां पूरे हिमाचल के लोगों को संबोधित भी करें सब उत्साहित हैं और पूरे जोश के साथ पदान मंत्र जी का अभी दंतर स्वागत करने के लिए अंपर त्यार है सब टिकेट को लेके काफी वह है लोगों में कि कब तक टिकेट फाइन लोगे विजे पीजेटीगे हो जाएंगे जब टिकेट फाइन लोगे तो हो फाइन कर देंगे उनको सीडी चैनल के लिए बिलासपूर से विजे भारतवाज की रिपोर्ट